नमस्कार। Ruchira भाग 3 के अंतर्गत kah rakshati kah rakshitah पाठ के शब्दार्थ इस प्रकार हैं। पहला शब्द है विद्युत भावे, जिसका अर्थ है बिजली चले जाने पर या बिजली के अभाव में। दूसरा शब्द है प्रचंडोष्मणा, जो कि प्रचंड जमा ऊष्मणा की संधि से बना है। यहाँ प्रचंड का अर्थ है बहुत अधिक और ऊष्मणा का अर्थ है गर्मी से, तो प्रचंडोष्मणा का अर्थ हुआ बहुत अधिक गर्मी से। अगला शब्द निष्क्रामति दिया गया है, जिसका अर्थ होता है निकलता है। इसके बाद है अवरुद्धः, जिसका अर्थ है रुका हुआ है। इसके बाद है स्वेद बिंदवः। ध्यान दें, स्वेद पसीने को कहा जाता है और बिंदवः यानी बूंदें, तो स्वेद बिंदवः का अर्थ हुआ पसीने की बूंदें। आगे बढ़ते हैं, स्वेद धारा इव। अभी पीछे भी हमने स्वेद के बारे में पढ़ा है कि स्वेद का अर्थ होता है पसीना, और स्वेद धारा इव इसका अर्थ हुआ पसीने की धारा के जैसी या पसीने की नदियों के जैसी। अगला शब्द है प्रस्रवंती, जिसका अर्थ है बह रही है। निदाघ ताप तप्तस्य, इसका अर्थ है ग्रीष्म के ताप से या गर्मी की ताप से दुखी मनुष्य का। अगला शब्द पुंसो भयार्दि तस्यैव दिया गया है, जिसका अर्थ है भयभीत मनुष्य के समान, यानी कि डरे हुए मनुष्य के जैसा। इसके बाद है उपरिगामी सेतु नाम, जिसका अर्थ है ऊर्ध्वगामी पुलों के, यानी कि ऊंचाई पर जाने वाले पुलों के। कर्त्यंते का अर्थ है काटे जा रहे हैं। पाठ में कहा गया है कि लगातार बहुत से पेड़ काटे जा रहे हैं, जिसके कारण पर्यावरण का संतुलन भी डगमगा रहा है। अगला शब्द वहनिना दिया गया है, जिसका अर्थ होता है आग से। इसके बाद है दह्यते, जिसका अर्थ है जलाया जाता है। चेत का अर्थ होता है शायद, और अवकर भांडारम, इसका अर्थ है कूड़े के ढेर को। अगला शब्द प्लास्टिक स्यूतानी, जिसका अर्थ है प्लास्टिक के थैले या प्लास्टिक के लिफाफे। अगले शब्दार्थों की ओर बढ़ते हैं। इवाचरामः, जो कि इव जमा आचरामः की संधि से बना है, जिसका अर्थ है के समान व्यवहार करते हैं। यहाँ किसी को उदाहरण स्वरूप मानते हुए ये कहा गया है कि उनके जैसा व्यवहार करते हैं। अगला शब्द क्षिप्यते दिया गया है, जिसका अर्थ है फेंका जा रहा है।
आहूय का अर्थ है बुलाकर या आवाज़ लगाकर। अगला शब्द मार्गे भ्रमत्सु दिया गया है, जिसका अर्थ है रास्ते में चलने वालों पर। इसके बाद है देयः। देयः का अर्थ है देने योग्य। अगला शब्द विकीर्णम है। विकीर्णम का अर्थ है बिखरा हुआ। आगे बढ़ते हैं संगृहय, जिसका अर्थ है इकट्ठा करके। इसके बाद है शाक फलानाम आवरणैः सह, जिसका अर्थ होता है सब्जियों और फलों के छिलकों के साथ। पिहिते अवकर कंडोले, जिसका अर्थ है ढके हुए कूड़ेदान में। पाठ में कहा गया है कि कूड़े को इधर उधर बिखराना नहीं चाहिए, उसे ढके हुए कूड़ेदान के अंदर ही डालना चाहिए। इसके बाद कार्पासेन शब्द दिया गया है, जिसका अर्थ होता है कपास से। अगला शब्द है चर्मणा, जिसका अर्थ है चमड़े से। अंतिम शब्द आलपंतः दिया गया है, जिसका अर्थ होता है बात करते हुए। इस पाठ से संबंधित विस्तृत अनुवाद, अभ्यास और इसके बहुविकल्पीय प्रश्नों यानी कि Multiple choice questions की वीडियोस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।